Hello viewers, Anana creations में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे HOMEMADE BEETROOT FACE MASK। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये beetroot face pack vitamins, minerals, amino acids, calcium, magnesiums और मल्टीविटामिन से भरपूर होता है, है ना। इसे लगाने से हमारा चेहरा ग्लो होने लगता है और इसे अगर हम रेगुलर यूज़ करें तो हमारे फेस की पिंपल्स और एक्ने की प्रॉब्लम भी धीरे-धीरे दूर हो जाती है, है ना। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए beetroot slices three to four, rose water दो teaspoon, glycerin one teaspoon, rice flour three teaspoons, almond oil half teaspoon. बस, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम ये दो फ्रेश और अच्छी बीटरूट लेंगे। इसे फिर वॉश करके इसे पील ऑफ करेंगे और इसके छोटे-छोटे पीसेस या स्लाइसेस बनाएंगे। फिर इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर इसका एक स्मूथ सा पल्प बना लेंगे, है ना। और फिर उस पल्प या पेस्ट को हमें स्ट्रेनर की मदद से छान लेना है और फिर उसका जूस बनाना है, है ना। ये ज़्यादा जूसी नहीं होता, इसलिए हमें इसका पल्प या जूस बनाने के लिए इसके साथ में हमें ये रोज़ वाटर का यूज़ करना होता है। हम इसमें आधा कप रोज़ वाटर डालेंगे, उसकी वजह से ये थोड़ा स्मूथ सा पेस्ट बन जाता है। तब हम इसे छान कर इसका एक जूस बना लेंगे, है ना। तो चलिए इसका जूस तैयार करते हैं। ये हमने इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है और इसे स्ट्रेनर की मदद से छान कर इसका ये जूस भी तैयार कर लिया है, है ना। ये देखिए कितना अच्छा जूस इसका बनकर ये तैयार हो गया है, है ना। अब हमें क्या करना है कि हमें ये थ्री टीस्पून राइस फ्लोर लेना है, है ना। ये हमने थ्री टीस्पून राइस फ्लोर लिया है, है ना। अब हम इसके अंदर ये ten M L rose water डालेंगे और इसका फिर एक स्मूथ सा पल्प बना लेंगे। ये रोज़ वाटर हमने इसलिए डाला है ताकि एक इसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। ये देखिए, है ना। इसीलिए सबसे पहले हम रोज़ वाटर और राइस फ्लोर को अच्छी तरह से मिक्स करना है।
है ना। इसके बाद अब हम ये इसमें एक फुल टीस्पून बीटरूट का जूस डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें फ्यू ड्रॉप्स हमने आमंड ऑयल भी डाला है और एक टीस्पून हम इसमें ग्लिसरीन डालेंगे। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप आमंड ऑयल को स्किप कर सकते हैं, है ना। और ग्लिसरीन हमने यहाँ अगर ड्राई स्किन है तो हमने यहाँ ग्लिसरीन को यूज़ किया है, है ना। ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है और हमारा ये बीटरूट फेस पैक बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा शानदार, कितना अच्छा बना है। चलिए अब हम इस पर इसका स्किन पैच टेस्ट करके देखते हैं कि ये कैसा बना है। वाह, ये देखिए कितना अच्छा बनकर हमारा ये तैयार हो गया है। हमें ये अपने फेस पर 10 से 15 मिनट तक रखना है और उसके बाद इसे वाइप ऑफ कर लेना है, है ना। तो आप भी अपना homemade beetroot face pack अपने घर पर बनाइए और अपने अनुभव ANANA CREATIONS के साथ शेयर कीजिए, है ना। एक बार फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, है ना। Thank you.